अब हम spring लेकर के चल रहे हैं और spring को ऑसिलेट कराने जा रहे हैं। ध्यान से समझिएगा, spring को दो तरीके से ऑसिलेट कराएंगे। एक बार इस spring को हम एक टेबल पर रख देंगे हॉरिजॉन्टली, एक उसका जो एंड है फिक्स कर देंगे और दूसरे एंड को हम खींचेंगे और छोड़ेंगे तो वो अपनी मीन पोजीशन के इधर उधर ऑसिलेट करेगी। और एक बार वर्टिकल ऐसे लटकाएंगे और ऐसे मास बढ़ाएंगे और छोड़ेंगे, इस प्रकार से ऑसिलेट करेगी। तो लिखिएगा horizontal oscillation of a body, horizontal oscillation of a body attached to a light spring, horizontal oscillation of a body attached to a light spring. Light माने हल्का होता है, यहां पर वो ना समझ लेना यहां लाइट कहां से आ गई, लाइट spring. जरा समझने की कोशिश करिएगा, देखो ध्यान से, ये एक हॉरिजॉन्टल टेबल है, प्रैक्टिकली समझोगे समझ में आ जाएगा। और ये टेबल दीवार के सहारे रख दी हमने, और यहां पर टेबल के ऊपर हमने इस प्रकार से एक spring रख दी और यहां पर हमने एक इसमें एक बॉडी एम मास की बांध दी। तो मैं कह रहा हूं ये एक मीन पोजीशन है, यानी यहां ना हम तो spring को दबा रहे हैं ना spring को खींच रहे हैं। Spring is in its mean position, यानी इक्विलिब्रियम पोजीशन में है, ये इसकी मीन पोजीशन है। अब हम पहला केस ये करते हैं कि हम इस spring को खींचते हैं और तो ऐसे spring थोड़ा खींच जाएगी और बॉडी थोड़ा सा अपनी मीन पोजीशन से डिस्प्लेस हो गई। हमने कहा ये एक्स डिस्प्लेसमेंट है। अब चूंकि हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट में एक्स माना जाता है इसलिए थोड़ा एक्स को भी रेस्पेक्ट दे दो। अब जैसे ये खींचेगी इस पर एक मीन पोजीशन के तरफ एक रिस्टोरिंग फोर्स लगेगा। ये फोर्स कितना होगा? जितना डिस्प्लेसमेंट होगा। जितना ज्यादा डिस्प्लेसमेंट करोगे उतना ज्यादा रिस्टोरिंग फोर्स क्रिएट होगा, नहीं होगा। तो आप कहेंगे जो रिस्टोरिंग फोर्स क्रिएट हुआ है ये प्रोपोर्शनेट होगा डिस्प्लेसमेंट के और अपोजिट टू इस डायरेक्शन होगा। यानी आप अगर, अगर spring को उधर खींचते रहोगे तो रिस्टोरिंग फोर्स उतना ही अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट करता रहेगा। जब F is equal to करोगे तो एक कांस्टेंट आएगा के एक्स, तो K is called spring constant, spring constant या फोर्स कांस्टेंट, या इसको हम कहते हैं फोर्स कांस्टेंट। सही नाम इसका फोर्स कांस्टेंट है। फोर्स कांस्टेंट क्या होता है? अगर मैं फोर्स कांस्टेंट की डेफिनेशन दूं तो K is equal to F upon X। अगर X को वन मान लें तो K is equal to F, यानी किसी बॉडी में यूनिट, यूनिट लेंथ बढ़ाने के लिए जितना फोर्स लगाना पड़ता है वो उस spring का फोर्स कांस्टेंट कहते, कहलाता है। जैसे आप अगर कोई बाइक ले लें, बाइक में सॉकर लगे होते हैं, ठीक है, और बुलेट ले लें उसमें भी सॉकर लगे होते हैं, और अगर बाइक थोड़ा दबेगी तो सॉकर ज़्यादा दबेंगे और बुलेट ज़्यादा दबेगी तो सॉकर कम दबते हैं उसकी, अगर फोर्स चाहे इतना लगा दो, ठीक है। तो बुलेट की जो, अ, वो है उसकी, उसका फोर्स कांस्टेंट ज़्यादा होता है, ज़्यादा फोर्स लगाओगे एक्स कम होगा, ठीक है। खैर हमें उससे कोई मतलब नहीं है। अब जरा समझिएगा, अगर आप इसको छोड़ दो spring को तो ये बड़ी सम्मान से आएगी, आंख खड़ी हो जाएगी, जी चाचा हम आ गए, ऐसा होगा? नहीं होगा। ये बहुत, हाँ, ये क्यों नहीं होगा? अपनी मीन पोजीशन के इधर आ जाएगी, वापस लौट के आ जाएगी और spring को कंप्रेस करना शुरू कर देगी। क्यों? ये इसका इलास्टिक बिहेवियर था, वापस लौट के आना। अगर आपसे कहें कि ये वापस लौट के क्यों आई, तो आप कहेंगे इसका इलास्टिक बिहेवियर है कि ये हमारे द्वारा लगाए गए फोर्स को अपोज कर रही है, और यहां पर ना रुकना है कौन सा बिहेवियर है? इनर्शिया है, वो अपनी पोजीशन पे नहीं रुकी। तो यहां पे आई और यहां पे spring में अपोजिट इस पर फोर्स लगाना शुरू किया और उतना ही वापस आई। अब आप कहेंगे नहीं भाई तो कम आएगी, वो ठीक है, ऑसिलेशन धीरे-धीरे कम होते जाते हैं because of damping, किसी और फोर्स की वजह से डैम्पिंग हो रही है। <clears throat> समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? वो कोई और फोर्स हो सकता है, फ्रिक्शन हो सकता है, एयर फ्रिक्शन हो सकता है, वो अलग की बात है, ठीक है। ये पहले नोट करिए फिर हम बात करें, थोड़ा डायग्राम बना लीजिएगा। अच्छा, अगर यहां पर फोर्स एफ है तो the acceleration in the spring कितना होगा? इन द spring कहिए, इन द बॉडी कहिए, जो भी आप कहें। तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है? Force upon mass. Force बोले तो माइनस के अपान एम इंटू एक्स। अब जरा यहां ध्यान से देखिएगा, के कांस्टेंट है, एम कांस्टेंट है, तो हम कह सकते हैं अल्फा प्रोपोर्शनेट माइनस एक्स। एक है अल्फा, एक है प्रोपोर्शन का साइन। एक्चुअली में अल्फा बनता ऐसे है, <clears throat> alpha ऐसे बनता है, ठीक है, यानी ए जो बनता है ना, इसका मुंह ऐसे फैला देते हैं, ये अल्फा बनता है, लेकिन वो बनाने में जल्दबाजी में वैसे ही बनता है, ऐसे बना देते हैं। तो alpha proportionate minus x, x है डिस्प्लेसमेंट और माइनस है कि उसकी डायरेक्शन अपोजिट है या अपने आप आया हुआ है। ये किसकी कंडीशन होती है? एस एच एम। तो ये शो हो गया because acceleration is proportional to displacement. And पहले इतना लिखिए फिर हम थ्योरी लिखवाते हैं।
लिखिए here acceleration is proportional to the displacement, acceleration is proportional to the displacement and opposite to its direction, and opposite to its direction, so the motion of the body is SHM. ये प्रूफ हो गया SHM है। Motion of the body is SHM, simple harmonic motion. तो इसका टाइम पीरियड क्या होगा? इट्स टाइम पीरियड, अब हम डायरेक्ट लिखेंगे यहां पर इट्स टाइम पीरियड। अभी हमने SHM के लिए पीछे टॉपिक में टाइम पीरियड बताया था, T is equal to क्या बताया गया था, टू पाई अंडर रूट। देखिए पीछे पलट के अभी एक सेकंड पहले, displacement upon acceleration, displacement upon acceleration. देखो y बाई ए करोगे तो बहुत लोग y ढूंढते रहेंगे यहां पर, बोले y तो है ही नहीं, फार्मूला गलत था। आप डिस्प्लेसमेंट बोलिए तो टू पाई, यहां डिस्प्लेसमेंट क्या है, x y alpha, negative sign से कोई मतलब नहीं है, एक्स वाई अल्फा, और यहां से एक्स वाई अल्फा क्या आएगा, X Y alpha M by K आएगा, तो आ गया two pi under root M by K. तो ये time period of the spring हो गया। हॉरिजॉन्टल अगर कोई spring है तो उसका टाइम पीरियड निकल आया। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, horizontal spring ही लेने जा रहे हैं। देखो नेगेटिव साइन केवल डायरेक्शन के लिए, हमें उसका उससे कैलकुलेशन से कोई मतलब नहीं। नेगेटिव अपने आप थोड़े हो तो मैंने लगा दिया माइनस, भाई एफ थोड़ी कह रहा हमको माइनस में लिखो, क्योंकि डायरेक्शन अपोजिट थी इसलिए मैंने अपने आप लगाया। अगर कोई चैलेंज कर दे माइनस कहाँ, यहां कहाँ आ रहा है माइनस, तो हम नहीं चैलेंज कर, कर सकते। केवल इतना यह है कि डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट हो रहा है। अब चूंकि टाइम पीरियड से कोई मतलब नहीं है, टाइम पीरियड अपोजिट हो चाहे जैसा हो, नेगेटिव साइन केवल डायरेक्शन बताता है, उसको कैलकुलेशन से कोई मतलब नहीं है। ठीक है, हाँ वहां पर मतलब है कि वर्क डन बाय या ऑन, हमको एनर्जी ऑब्टेन हो रही, हमें वर्क करना पड़ रहा है या वर्क हमको ऑब्टेन हो रहा है। हम जिस समय जीने पे चढ़ के जाते हैं, ग्रेविटी हमको नीचे खींचती है, हम उस ग्रेविटी के अगेंस्ट जाते हैं, रिपल्सन फोर्स में जाते हैं, तो हमको वर्क करना पड़ता है। और जीने से कौन उतरे, लिफ्ट से कौन उतरे, हम वहीं से छलांग लगा जाते हैं, क्योंकि हम जय श्री राम बोल के आते हैं, तो हमको ग्रेविटी खींचती है, अट्रैक्शन लगाती है, तो नेगेटिव होता है। तो वहां पर हम कंसीडर करेंगे, यहां कोई जरूरत नहीं है। अब लिखिए motion of a body attach to two horizontal spring, motion of a body attached to two horizontal springs.
देखिए कैसे हम spring से अटैच करेंगे। Body attach to two horizontal springs. देखिए दो spring से कैसे बॉडी अटैच की जा सकती है, यहां दो कंडीशंस हो सकती है। फर्स्ट कंडीशन ये है जो कि संभव है, जो हम लिख रहे हैं ये विजुअल है ना, थोड़ा सा नया पेन है, बहुत पतला चल रहा है। देखो पहली कंडीशन ये हो सकती है कि ये टेबल है, एक spring ऐसे आपने ली, इसका फोर्स कांस्टेंट के वन था, हो सकता है ये मोटी हो पतली हो जो भी हो, और इसके बाद हमने यहां से दूसरी spring ऐसे जोड़ी और इसका फोर्स कांस्टेंट के टू है, और यहां पर एक बॉडी को हमने बांध दिया। देखो हमें यहां पर अब ये नहीं शो करना है कि इसका मोशन एस एच एम होगा, वो हम शो कर चुके हैं, ठीक है, केवल इसका मोशन देखना है कैसे होगा। अब बताइए अगर इस बॉडी को खींचेंगे तो क्या दोनों spring में सेम लेंथ इंक्रीज होगी? नहीं होगी। पहले ये बढ़ेगी, फिर ये इनसे कहेगी ये बढ़ो, देखो हमको ये खींच रहे हैं, फिर ये भी बढ़ेगी अपने अपने फोर्स कांस्टेंट के हिसाब से, ठीक है। तो अगर मैं मान लूं कि पहली spring में जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो एक्स वन हो रहा है, एक्स वन हो रहा है, और दूसरी spring में एक्स टू हो रहा है, तो टोटल डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा? X is equal to X one plus X two. लेकिन एक खास बात देखो, इस प्रकार के अरेंजमेंट में फोर्स सेम लगता है, क्योंकि ये जो, ये जो फोर्स 10 न्यूटन का अगर लगा रहा है तो एक्चुअली दोनों पे लगा रहा है ना, एक पे नहीं लगा रहा है, ये दोनों पे लगा रहा है, तो दोनों में फोर्स सेम लगेगा, ठीक है। तो जब पहले पे रिस्टोरिंग फोर्स काम करेगा F is equal to वो करेगा minus K one X one, तो यहां से एक्स वन की वैल्यू क्या निकलेगी, minus F upon K one, और दूसरे पे जो लगेगा F is equal to minus K two X two, तो यहां से एक्स टू क्या निकलेगा, minus F upon K two. तो इस इक्वेशन में एक्स वन और एक्स टू की वैल्यू रख दीजिएगा, putting x one and x two, x one and x two in equation one, तो यहां से एक्स क्या निकलेगा, minus F upon K one minus F upon K two. F हमें एक्चुअली यहाँ से एफ निकालना है, यहाँ से एफ निकाल के लाना है। तो यहाँ से x is equal to minus F common ले लिया, तो यहाँ आ गया one upon K one plus one upon K two. X is equal to minus F, यहाँ पर एलसीएम लिया हमने तो आ गया K one plus K two upon K one K two. तो यहाँ से एफ की वैल्यू आएगी minus K one K two upon K one plus K two into X. इसको मैं कंपेयर कर सकता हूँ माइनस के एक्स से, तो देखो ये, ये रिजल्ट बिल्कुल पीछे वाले की तरह आया कि नहीं आया। अगर ये पूरा फोर्स कांस्टेंट मान लिया जाए तो ये पीछे वाले की तरह रिजल्ट आया कि नहीं आया, माइनस के एक्स। तो यहाँ के क्या है, ये है, नोट करिए इसको, थोड़ी लैंग्वेज लिख लीजिएगा आप कि if x one is the increment in the first spring, x2 is the, the second spring, then total increment will be x1 plus x2, because it is connected in the series, so the force will be the same in both the spring. F is equal to minus k1 x1, यहाँ से x1 निकाला, यहाँ से x2 निकाला और ये हमने f की वैल्यू निकाल ली। लिखिए ये वाला पार्ट कर लिया इतना। हाँ, यहाँ पर k की वैल्यू क्या है, जिनको छूट जाएगा बता दिया करें, ये नहीं कि एक ने बोल दिया दूसरा अपना बोले ठीक है। यहाँ पर k क्या है अगर हम देखें, here k is equal to है K one K two upon K one plus K two. ये एक्चुअली है क्या, ये इफेक्टिव फोर्स कांस्टेंट है, इफेक्टिव फोर्स कांस्टेंट है, यानी दोनों स्प्रिंग का जो इफेक्टिव वैल्यू है। तो अगर मैं इसकी टाइम पीरियड निकालूं, इसका इट्स टाइम पीरियड, तो यही निकालना है हमको। देखो ये एस एच एम कर रहा है, ये पहले से हमको मालूम है और बिल्कुल पीछे वाले रिजल्ट से ही कंपेयर भी हो गया ये। तो इसका जब टाइम पीरियड निकालेंगे तो क्या फॉर्मूला होता है, T is equal to two pi under root M by K. तो के की वैल्यू दो उठा करके two pi under root M. अब चूंकि वन बाई के है तो ये वैल्यू पलट के आएगी, तो आएगी K one plus K two upon K one K two. तो this is the time period of the this attachment of spring. ये पहला केस है कि इस प्रकार से स्प्रिंग को अगर हम बांधें तो क्या होगा।
हो गया। अब देखिए सेकंड केस क्या है कि किस प्रकार से spring को हम अटैच करने जा रहे हैं। देखिए ध्यान से, दो केस यहाँ बनते हैं, इसलिए वही दो केस हम डिस्कस कर रहे हैं। एक क्लास और लेना पड़ेगा और उससे एस एच एम कंप्लीट हो जाएगा। देखिए सेकंड केस या सेकंड पोजीशन क्या हो सकती है। सेकंड पोजीशन देखिए, ये हमारी टेबल थी या दीवार थी, ये हमारी दीवार थी, हमने यहाँ पर बॉडी को रखा एम मास की, और एक spring ऐसे हमने की और एक spring ऐसे हमने की, और यहाँ पर इसको रखा है। इसका फोर्स कांस्टेंट के वन है, इसका के टू है। अब बताओ, हम अगर इस, इस बॉडी को किसी एक तरफ मूव कराएँ तो दोनों spring में डिस्प्लेसमेंट सेम होगा या अलग-अलग होगा? सभी लोग मानते हैं? अच्छा, रीस्टोरिंग फोर्स दोनों की वजह से सेम डायरेक्शन होगी, अपोजिट डायरेक्शन होगी? अच्छा, बहुत जल्दी आंसर दे रहे हो, थोड़ा सा आप वहाँ पहुँच जाओ। अगर आप इसको इधर डिस्प्लेस करोगे तो ये जो spring जी है वो क्या करेंगी, इसको कहेंगे आ जाओ बेटा, वाह बैठो बेटा, क्या करेंगी ये, ये धक्का मारेंगे ना, और ये क्या करेंगी, तो, तो क्या अपोजिट डायरेक्शन हो गई? दोनों की डायरेक्शन सेम होगी, क्योंकि ये अपोज करेगी और ये अपनी तरफ पुल करेगी, ठीक है। तो अगर मैं मान लूँ कि let x be the displacement, अगर x displacement है तो रीस्टोरिंग फोर्स दोनों सेम लगाएँगी या अलग-अलग लगाएँगी? <clears throat> ये बताओ, रीस्टोरिंग फोर्स का फार्मूला होता है माइनस के अपान एक्स। जब दोनों के के अलग-अलग हैं और एक्स सेम है तो दोनों सेम कैसे हो सकते हैं? या तो रीस्टोरिंग फोर्स को सेम करने के लिए, जैसे पहले वाले केस में सेम था, क्यों? जैसे टग ऑफ वार होती है, वो नहीं रस्सी पुल करते हैं, अब दस लोग उधर खींच रहे हैं, दस लोग इधर खींच रहे हैं, तो सभी लोग सेम फोर्स लगाते हैं, लेकिन उसमें डिस्प्लेसमेंट कम ज्यादा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर रिस्टोरिंग फोर्स अलग-अलग होगा। तो पहली फ-, जो spring होगी जो रिस्टोरिंग फोर्स लगाएगी वो लगाएगी माइनस के वन अपान एक्स, और दूसरी जो लगाएगी वो लगाएगी माइनस के टू अपान एक्स। तो टोटल रिस्टोरिंग फोर्स जो होगा यहाँ पर, टोटल रिस्टोरिंग फोर्स F is equal to F one plus F two. ये प्रैक्टिकली समझ में आ गया ना कि रिस्टोरिंग फोर्स दोनों की सेम डायरेक्शन में होंगे। अच्छा, अब तो बोल नहीं रहे, नहीं समझ में नहीं आया। ये मैं सही लिख रहा हूं? कहन एक्चुअली में बड़े लोगों की गलतियां देखी नहीं जाती हैं, हैं? बेचारे गलत लिख रहे हैं तो क्या हुआ, लिखने दो, क्या बाद में खुद ही सही करेंगे, काहे को हम अपनी एनर्जी खर्च करें। F is equal to F one plus F two is equal to minus K one X minus K two X minus K one plus K two X. अगर हम इसको कंपेयर करें माइनस के एक्स से, तो यहाँ पर के की वैल्यू जो है, here K is equal to K one plus K two क्या कहलाएगा, effective force constant, effective force constant. ये फोर्स कांस्टेंट किस बला का नाम है, समझ में आ गया। किसी भी spring में यूनिट लेंथ इंक्रीज करने के लिए जितना फोर्स लगाना पड़ता है वो उसका फोर्स कांस्टेंट होता है। तो अगर हम टाइम पीरियड इसका निकालें, its time period T is equal to two pi under root M by K, तो two pi under root M by K बोले तो K one plus K two, ये टाइम पीरियड का फार्मूला होता है।